अजमेर की कोतवाली थाना पुलिस ने बुजुर्ग किराना व्यापारी की चेन लूटकर फरार होने के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। दोनों आरोपियों से माल बरामद कर लिया गया है। पुलिस आरोपियों से पूछताछ के बाद शनिवार को कोर्ट में पेश करेंगे। पुलिस पूछताछ में मुख्य आरोपी ने बताया कि उसने अपनी आईटीआई की फीस भरने और किताबें खरीदने के लिए वारदात को अंजाम दिया था। कोतवाली थाने के सब इंस्पेक्टर देवाराम ने बताया कि गुरुवार सुबह को मेहता मार्केट में किराना व्यापारी कल्लूमल के साथ लूट की वारदात के मामले में शुक्रवार को कार्रवाई करते हुए माखुपुरा निवासी सचिन यादव सहित उसके दोस्त श्री टॉकीज निवासी दिनेश केरलिया को गिरफ्तार किया है। मुख्य आरोपी सचिन द्वारा रेकी कर वारदात को अंजाम दिया गया था। वारदात के बाद उसने लूटी गई सोने की चेन दिनेश को बेचने के लिए दे दी थी, जिन्हें स्पेशल टीम की सूचना पर पुलिस ने दबोच लिया।
हाँ दिनांक एक नौ दो हज़ार बाईस को परिवादी श्री जगदीश सजनानी ने एक रिपोर्ट दर्ज कराई कि मैं सुबह दुकान खोली तो एक लड़का मेरे पास आया जिसने मुँह पे कपड़ा बाँध रखा था और कुछ समय पास खड़ा रहा और झपट्टा मार के मेरे गले की चेन तोड़ के ले गया, जो आगे संयोग में ऑटो रिक्शा था, उसमें बैठ के चले गए। आदि रिपोर्ट पर धारा तीन सौ बानवे I P C का प्रकरण दर्ज कर श्रीमान एसपी साहब, सीओ साहब, एडिशनल एसपी साहब के निर्देशन अनुसार एक टीम का गठन किया गया। टीम में थाने से श्री विष्णु प्रसाद एएसआई, शेर सिंह कांस्टेबल व अन्य कांस्टेबलों को व डीएसटी टीम को इसमें सम्मिलित किया गया। आज दिन में श्री रामनिवास कांस्टेबल इक्कीस सैंतीस जिला स्पेशल टीम अजमेर व सुरेश चौधरी कांस्टेबल दस पंद्रह जिला स्पेशल टीम ने सूचना दी कि जो एक दो लड़के एक ई रिक्शा में नया बाजार में एक चेन बेचने की प्रयोग में घूम रहे हैं। आदि इतला पर अनुसंधान अधिकारी विष्णु प्रसाद जी नया बाजार पहुँचे, देखा और रोका, चेक किया तो चेन मिली। आदि पूछताछ मुस्तकिस मुकदमा को मौके पर बुलाया गया, चेन दिखाई गई जिस पर स्वयं की चेन होना वह लड़का जिसके द्वारा चेन झपट्टा मार कर तोड़ी थी उसको पहचाना, जिसके आधार पर पूछताछ की गई। पूछताछ करने पर अप, अपना जुर्म कबूल किया, जिनको धारा तीन सौ बानवे एक सौ बीस बी I P C में गिरफ्तार किया गया है। अग्रिम अनुसंधान किया जा रहा है और भी वारदात खुल सकती है, संभावना है।
कौन लोग हैं और कहाँ के रहने वाले?
इसमें विशेष योगदान इस स्पेशल टीम के कांस्टेबल रामनिवास व सुरेश का रहा है, जो वारदात का पर्दाफाश किया गया है।
इसमें कौन लोग हैं जिनको गिरफ्तार किया है?
इसमें गिरफ्तार किया गया है सचिन यादव सन ऑफ वीरेंद्र यादव, जाति यादव, उम्र 19 साल, निवासी इंदिरा कॉलोनी, नामदेव नगर स्कूल के पास, पुराना बड़गांव, पीएस आदर्श नगर अजमेर। वह दिनेश कुमार सन ऑफ दिलीप कुमार, जाति वाल्मीकि, उम्र तेईस साल, निवासी हाल सांसी बस्ती भगवानगंज अजमेर को गिरफ्तार किया गया है, जिनके कब्जे से करीब दो तोले।